खुबसुरत नजारों की धर्दी और हर्याले जंगलात का घर कही जाने वाले किश्टवार जिले पर कुद्रत पूरी तरह से महर्बान तिखाई देती है। चिनाब दर्या के किनारे बसे जिले को सूफी संटों और देवी देवताओं का निवास भी कहा जाता है। 2007 में वजूत में आया किश्टवार जिला पहले डोडा जिले का ही एक हिस्सा था। 7,737 किलोमीटर वर्क पर फैला और 2011 की जंसंक्या के मुताबिक 2,30,696 की अबादी वाला ये जिला। रक्मे के हिसाब से केंदर शासित प्रदेश जंबु कश्मीर का सबसे बड़ा मगर सबसे कम आबादी वाला जिला है। पिछले कुछ वर्षों में इस जिले ने विकास के मामले में कई उपलब्धियां हासिल की हैं। पूरे जिले में सडकों का एक जालसा बिछाया गया है। जिले में परेटन की बहुत अधिक संभावनाओं को देखते हुए उन जगों पर भी सेलानियों की सहूलत के लिए बुन्यादी धाचा तयार किया जा रहा है। जो माडवा, वाडवन, दच्छनवादी की तरह अब तक अच्छूती रही है। इसी तरह जिले में ऐसी भी अनेक जगए हैं जो परेटकों को अपनी तरफ खीचने की सलहायत रखती हैं। जिनमें सिंथन टॉप, आलू फार्म, मडवा, वाडवन, पाडर, मचेल, इश्तहारी, गंधारी, देवी गोल, बिमल नाग, पूती नाग, मुगल मैदान, छात्रू, सिंगपुरा, फांबर, किस्त्वाड हाई एल्टिट्यूड नैशनल पार्क, छतर चिनान, तत्ता पा कालम सतर और एतिहासिक जोगान मुख्य है, इन वादियों में अनीक विकास प्रोजेक्टों पर काम जारी है, दच्छन में डाग बंगले, तथा चात्रू और गुलाब गड़ में पर्यटक स्वागत केंद्र की मारतों की निर्मान का काम जोरों पर है, ये जिला धार्मिक परेटन के लिए भी जाना जाता है, मचेल माता यात्रा, सरसल देवी यात्रा, किष्टवाड का गौरी शंकर मंदर, दरगाशा असरार उद्दीन भगदादी, दरगाशा फरिद उद्दीन भगदादी और इन दरगाहों पर लगने वाले सालाना उर्स भी अकीदत मंदों के दिल में एक खास मकाम रखते हैं। जिले की सांस्कृतिक गतिविध्या भी यहां के लोगों की समाजी और आर्थिक तस्वीर की एक खूबसुरत जलक पेश करती है। इनमें नाग सेनी और पाडर की संस्कृति का इतिहासिक रूप से भी बड़ा पहत्तु है। सेहत चेत्र में भी जिले के किश्त्वाड कस्बे में 50 बिस्त्रों वाला आयूश अस्पताल, B.S.C. नर्सिंग कॉलेज और किश्त्वाड के जिला अस्पताल में 100 बिस्त्रों वाला एक अतरिक्त ब्लॉक का निर्मान कारीज जारी है। इसके साथ ही चात्रू के निकट सिगदी में सेहत केंद्र, मुगल मैदान में अस्पताल, अठोली में अस्पताल, तागूद में सेहत केंद्र, लोपारा दच्छन में अस्पताल, नावा पाची मढवा में 50 बिस्त्रों वाला अस्पताल, मढवा में सामुदाइक सेहत कें और दच्छन में किबड नाला के निकट प्राथमिक सेहत केंद्र का निर्मान शामिल है। इन में से बहुत सी जगों पर निर्मान पूरा कर लिया गया है जबकि कुछ जगों पर काम जारी है। पॉलिट टेक्निक कॉलेज का निर्मान कारे अलग-अलग मरहले पर जारी है। इसी प्रकार कृषी छेतर की बात करें तो उसमें भी किष्टवार जिला अपने लिए एक खास जगा हासिल कर चुका है। केसर की काश्ट के लिए तो किष्टवार की पहचान अब लगभग पूरे भारत में बन चुकी है। इसी प्रकार मश्रूम की खेती किसानों का पसंदीदार रोजकार बनता जा रहा है। जिले के मुगल मैदान इलाके में कृषी विज्ञान विकास खेंद्र की इमारत का निर्मान भी जारी है। और वहीं पर मचली पालन के लिए तालाब भी विक्सित किया गया है। इसके अलावा दूसरे छेत्रों में भी बुन्यादी धाचे के विकास के लिए गतिविद्या तेज रफ्तार से जारी है। मुगल मैदान में तैसील दफ्तर, दच्छिन के सौंदर गाउं में भी तैसील दफ्तर का निर्मान कारे पूर्टा की ओर तेजी से बढ़ रहा है। बिजली छेत्र का किश्तवार जिले में खास महत्व है। इलाके के बीच बहने वाले चिनाब दर्या में हजारों मेगावाट बिजली पैदा करने की सामर्थ मौजूद है। जिसका पूरा लाब उठाने का प्रयक्पन किया जा रहा है। दूल हस्ती जैसे पन बिजली प्रोजेक्ट तो बिजली का उत्पादन कर ही रहे हैं मगर किश्तवार में और भी कई पन बिजली प्रोजेक्ट का निर्मान कारे हाथ में लिया गया है। इस सिलसले में 1000 MW समर्थेवाला पकल डूल पनविजली प्रोजेक्ट चिनाब की सहेक नदी मरू सुदर पर बनाया जा रहा है इसी तरह 624 MW समर्थेवाले कीरू पनविजली प्रोजेक्ट का निर्मान भी चिनाब नदी पर किया जा रहा है जिले में 850 मेगावार्ट समर्थेवाले रटले, 540 मेगावार्ट समर्थेवाले कवार और 930 मेगावार्ट समर्थेवाले किर्थाई 2-5 बिजली प्रोजेक्ट का निर्मान भी जल्द ही शुरू होगा इन सभी प्रोजेक्ट से ना सिर्फ किष्टवार और जम्मो कश्मीर बलकि भारत के कई राज बिजली की रोष्णी से जगमगा उठेंगे पूरे जिले में जारी विकास गदिवीधिया इस बात का प्रमान है कि किष्टवार तरक्की और खुशाली के रास्ते पर बड़ी तेजी से आगे बढ़ता जा रहा है